कभी कभी हमारा जो डॉग है वो बहुत ज़्यादा इचिंग करने लगता है, हद से ज़्यादा इचिंग करने लगता है, खुजली करने लगता है, इतना ज़्यादा इचिंग करता है, वो सारे अपने बाल वगैरह को जो है नुकसान पहुँचा लेता है, बाल उसके उखड़ने लगते हैं और वो बहुत ज़्यादा जगह जगह चकता चकता घाव बन जाते हैं। और उसका जो पेट है उधर साइड में आप देखेंगे तो उधर कभी कभी लाल लाल दाने जैसे खुजली हो जाते हैं, उसको बहुत ज़्यादा वो इचिंग करता है, बहुत खुजाता है और वो खुजाते खुजाते उसको घाव के रूप में बना लेता है। जब घाव हो जाती है तो वहाँ का जो बाल है मोस्टली जो प्रॉब्लम होती है वो लॉन्ग कोट या लंबे बाल वाले जो डॉग होते हैं उनमें ये सारी समस्या बहुत गंभीर हो जाता है, क्योंकि उनके जो बाल हैं, बाल ही उनकी खूबसूरती होती है। बाल अगर इचिंग करने में वो पूरा झाड़ लेगा, घाव कर लेंगे तो घाव का इलाज भी थोड़ा मुश्किल होता है, क्योंकि बाल है और बाल को साफ़ करना, फिर अंदर घाव है उसको साफ़ करना तो डिफ़िकल्ट हो जाता है। तो इस समस्या को किस तरह सुलझाएंगे आसानी से, जैसे कि आपको कोई परेशानी ना हो और डॉग को जो बहुत ज़्यादा इचिंग हो रहा है जिससे परेशान हो चुके हैं, बहुत सारा दवाई भी चेक कर लिया दे करके, लेकिन आराम तुरंत से आराम नहीं है, तत्काल आराम नहीं मिल रहा है, तो इसके लिए कौन सा उपाय करेंगे? आज हम इन्हीं टॉपिक पर बात करने वाले हैं कि आपके डॉग में बहुत ज़्यादा इचिंग हो रहा है, आपको समझ नहीं आ रहा है कि क्या करना चाहिए क्या नहीं, तो मैं आज उसी का ट्रीटमेंट लेकर तो चलिए हम सबसे पहले उस शैम्पू के बारे में जान लेते हैं कि वो कौन सा शैम्पू है और उसको यूज कैसे करना है, प्राइस वगैरह हर चीज़ डिटेल में। तो उस शैम्पू का नाम है एपिसूथ, जो वीरवेक कंपनी बना एपिसूथ नाम का जो शैम्पू है, आप देख सकते हैं फोटो में और वीडियो में भी। ये शैम्पू आपको अवॉइड इचिंग इसमें लिखा हुआ है कि ये क्या क्या चीज़ में काम करता है, तो उसको मैं बताता हूँ। अवॉइड इचिंग जो सबसे मेन इसका टॉपिक है कि इचिंग जो हमारा डॉग बहुत ज़्यादा खुजला रहा है और बहुत परेशान हो गया है, घाव बना लेता है खुजला खुजला करके, तो इचिंग को सबसे पहले दूर करेगा। और ये रिजल्ट आपको 24 घंटे के बाद ही देखने को मिल जाएगा, इचिंग वगैरह कम हो जाती है। दो से तीन बार में तो समझो जादू हो जाएगा, एक बार में ही जादू हो जाएगा। अगर आपके पास डॉग है तो आप उसको भी ये दे सकते हैं और कैट को भी दे सकते हैं। और एक मज़े की बात है कि इसमें हॉर्स मतलब घोड़े अगर आपके पास है तो उसको भी ये शैम्पू यूज कर सकते हैं बड़ी आसानी से। तो इसको यूज कैसे करना है, तो आपको डॉग को सबसे पहले पानी से भिगो देना है। वो हल्का गर्म पानी भी हो सकता है या नॉर्मल वाटर भी आप ले सकते हैं, ठंडा नहीं होना चाहिए या गर्म नहीं होना चाहिए बहुत ज़्यादा। तो आप वो वाटर लेकर के उसको सबसे पहले पानी से भिगो दें अच्छी तरह से। जब भीग जाएगा तो आप शैम्पू को जो है ये अच्छी तरह से घोल लें पानी में। एक लीटर पानी में आप अपना अंदाजे से ले सकते हैं कि शैम्पू उसमें घुल गया और आपको झाग आने शुरू हो जाए, तो उतना आपको शैम्पू ले लेना है। और वह शैम्पू डॉग को पूरे स्किन पर, जो स्किन होता है बालों के अंदर स्किन, उस स्किन तक में शैम्पू डाल के हाथ से आपको घिस घिस करके अंदर तक पहुंचाना है। उसका स्किन पे ये असर करेगा और वहीं इसलिए बालों के ऊपर तो इसका कोई काम है नहीं, मेनली इसका स्किन का काम है। तो, तो इसलिए स्किन के अंदर जो खुजली होती है जहाँ जहाँ, वहाँ सब आपको थोड़ा थोड़ा सा शैम्पू है वो निकाल करके आपको वहाँ लगा करके और उसको अच्छी तरह से घिसना है।
लगभग इसको अच्छी तरह से जब ये घिस जाएगा तो लगभग 10 से 15 मिनट इसको थोड़ा सूखने के लिए छोड़ दें, या उस टाइम उतने टाइम तक आप उसको शैम्पू की मालिश भी कर सकते हैं, घिस सकते हैं सब जगह, अंदर अंदर चेक कर सकते हैं, लगा सकते हैं, पाँव में, पंजे में, गले के ऊपर, गले से लेकर के पूंछ की जो रीढ़ की हड्डी होती है वहाँ आप मेनली रूप से देख सकते हैं खुजली वाली जो होती है समस्या वहाँ ज़्यादा होती है, या पेट के अंदर होती है, पाँव में, पंजे में, ये सब जगह ज़्यादा होती है। तो आप वो सब जगह चेक करके अच्छी तरह से शैम्पू लगाएं, उस जब सूख जाए उसके बाद फिर आप पानी से उसको धो लें। धोने के बाद आप चाहें तो उसको एक बार और शैम्पू लगा सकते हैं, या चाहें तो आप दूसरी बार के लिए उसको छोड़ सकते हैं। और उसको नहाने के बाद सबसे ज़्यादा ध्यान देना है कि उसको अच्छी तरह से साफ़ करना और सुखाना है। ये नहीं कि आपका डॉग को आपने नहला दिया और उसको गीला छोड़ देंगे। गीला छोड़ देने के बाद क्या होता है ना कि जो इचिंग का समस्या होता है वो तो ठीक हो जाएगा, लेकिन हो सकता है कि गीला रहने से आपके डॉग को फीवर आ जाए या सर्दी वगैरह लग जाए, ऐसा समस्या हो सकता है। तो आपको अच्छी तरह इसलिए सुखाना चाहिए डॉग को। चलिए अब इस बात कर लेते हैं शैम्पू की जो प्राइस है वो कितनी हो, होगी आप अगर लेते हैं तो 200 सौ एम एल की मेरे पास बोतल है, इस, इसकी कीमत तीन सौ आठ रुपये दिया गया है। तो आप, आपको अगर परसेंटेज छूट वगैरह मिलता है तो कम में भी मिल सकता है, वो आपके जो पेट पेट शॉप वाले हैं उस पर डिपेंड करता है। अब बात कर लेता हूँ मैं अपने रिव्यू की कि मैंने इसको यूज किया तो क्या रिजल्ट रहा। मेरा यूज किया हुआ लगभग 20 दिन हो गया है इसको, और मेरा बहुत ज़्यादा अच्छा रिजल्ट रहा पॉजिटिव में। इतना अच्छा रिजल्ट रहा है इसलिए मैं इसके पर जो है इतना अच्छा रिजल्ट रहा इसलिए इस टॉपिक पर मैं वीडियो बना रहा हूँ कि आप भी वीरबैक कंपनी का जीपी सूत है, इसको एक बार ज़रूर यूज करें। आपको अगर अच्छा लगता है तो आप भी रिव्यू दे सकते हैं, मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं ताकि मैं उसको डालूँ और लोगों को भरोसा इस पर ज़्यादा हो। मुझे इस, इस कंपनी की तरफ से कोई पैसा वगैरह नहीं मिला है कि इसका मैं ऐड करूँ और इस तरह का कोई भी ऐसा नहीं है। मैं ये इसका रिजल्ट दे करके आपको रिव्यू दे रहा हूँ, इसमें ये सोचने की कोई ज़रूरत नहीं है कि मुझे इसका पैसा मिला है कंपनी की तरफ से तो मैं इसका प्रचार कर रहा हूँ, नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। आप कमेंट में बता सकते हैं कि आपके पास कौन सा डॉग है और आपको कौन सा डॉग पसंद है। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।